हेलो दोस्तों, welcome back to Rana's cooking corner. तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ एकदम नई और अनोखी सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। यह रेसिपी आपको बहुत ही काम आने वाली है। तो चलिए देर किस बात की, रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, अक्सर हमारे घर पे चावल बच जाते हैं और हम उनसे अलग-अलग तरह की रेसिपी बनाया करते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि चावल तो होते हैं लेकिन हमारा चावल खाने का बिल्कुल मन नहीं करता है। तो चलिए आज मैं इससे एकदम नई और अनोखी सी रेसिपी बनाने वाली हूँ, जिससे आप जब भी इसे बनाएंगे ना तो टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो यहाँ पे मैंने एक कप चावल ले लिया है, यह सुबह की चावल है जो हमारे घर पर बचे हुए थे। अक्सर हमारे घर पर ये बच भी जाते हैं, यह ले लेना है और यहाँ पे एक मिक्सी जार में इसको अच्छे से डाल देना है। और साथ में इसमें तीखे के लिए तीन हरी मिर्च डाल रही हूँ दोस्तों। आपको तीखा खाना पसंद हो तो टेस्ट के अनुसार ज़्यादा भी कर सकते हो और कम खाना पसंद है तो कम भी कर सकते हो। और साथ में चार जावे लहसुन के, एक छोटा इंच अदरक का टुकड़ा। अगर लहसुन और अदरक खाना नहीं पसंद करते हो तो स्किप कर सकते हो। और दो चम्मच पानी डालूंगी दोस्तों, जिससे हमारा चावल अच्छे से पीस जाए। ज़्यादा पानी नहीं डालना पीसने में, इतना डालना है कि ये अच्छे से पेस्ट बन के तैयार हो जाए दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, इसे मैंने अच्छे से पीस लिया है। इसमें हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस इतना डालना है कि आराम से पीस जाए। और यहाँ पे एक बाउल लेंगे, इसमें अच्छे से पूरा पोंछ पाछ के निकाल लेंगे। और दोस्तों, मैंने कप से नाप के चावल लिया था, आप कटोरी से भी नाप के ले सकते हो। जितना चावल आपके पास है उस हिसाब से क्वांटिटी से आप बना सकते हो और उसी हिसाब से हरी मिर्च भी डाल सकते हो। और लहसुन अदरक अगर डालना पसंद है तो आप डाल सकते हो, वरना स्किप कर लेना। देखिए दोस्तों, इस तरह की इस पेस्ट की कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए, ज़्यादा गीला पीसना नहीं है। अब यहाँ पे हाफ कप चावल का आटा लेंगे दोस्तों। ये मार्केट का चावल का आटा है, अगर आपके पास ना रहे आप मिक्सी जार में इसको पीस भी सकते हो, छोटा वाले मिक्सी जार में। और साथ में यहाँ पर स्वाद के अनुसार नमक डालना दोस्तों। यहाँ पर मैं नमक डालना भूल गई थी, मैंने बाद में ऐड किया है। और अगर आपको अजवाइन का टेस्ट अच्छा लगे तो इसमें थोड़ा सा वन फोर टी स्पून अजवाइन डाल देना और इसे अच्छे से आटा की तरह गूँथ लेना है। अगर आपको थोड़ा गीला लगे तो इसमें एक चम्मच और चावल का आटा डाल देना। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं नमक ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैंने नमक डालना भूल गई थी। और एक चम्मच चावल का आटा और मैंने डाल लिया। तो देखिए दोस्तों, इस तरह का डो रेडी करना है। अब इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने रखेंगे क्योंकि इसमें चावल का आटा डाला है तो डो रेस्ट करेगा तो इसकी रोटी सॉफ्ट बनेगी। तो देखिए पाँच मिनट यहाँ पे हो गया है। इसे मैंने कवर हटाया और हाथ में हल्का सा ऑयल लगा लेना जिससे चिपकेगा नहीं। एक दफ़ा अच्छे से मिचाड़ लेना। देखिए इस तरह का डो रहना चाहिए। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसे दो भाग में बांटेंगे, बड़ा सा पेड़ा बना लेंगे, टिक्के का शेप दे देंगे दोस्तों। देखिए इसी तरह कर लेंगे दोनों को। आप चाहो तो छोटा-छोटा बॉल बना के छोटा-छोटा भी पेड़ा बना सकते हो, लेकिन मैं इसे बड़ा बना रही हूँ। देखिए इसी तरह बना लेना। और यहाँ पे तख्ता बेलन लेना जिस पर रोटी बनाते हैं, और सूखा आटा हल्का सा छिड़क लेना है।
क्योंकि बेलने में चिपके नहीं। चावल के आटे का है दोस्तों। तो यहाँ पे रोटी से बड़ा बेल लेंगे। आप चाहो तो छोटा-छोटा पेड़ा बना के पूरी के साइज़ का बेल सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा रोटी बेल लिया है। देखिए इसकी थिकनेस इसी तरह की रहनी चाहिए, रोटी से ज़रा सा मोटा रहना चाहिए। पतला बेलोगे तो आपकी ठंडी होके कड़ी हो जाती है, इस तरह का रहेगा तो सॉफ्ट रहेगी। यहाँ पे मैंने गिलास ले लिया, इससे कट का निशान लगा देंगे। आप चाहो तो कोई डिब्बा का ढक्कन ले लेना या कटोरी से कट कर लेना अपने हिसाब से। देखिए इसी तरह कर लेना है। इसलिए मैंने बड़ा रोटी बेला था दोस्तों, एक दफ़ा बहुत सारी पूरी तैयार हो जाती है। आप चाहो तो छोटा-छोटा पेड़ा बना के और छोटा-छोटा पूड़ी भी बना सकते हो, इससे टाइम का बचत होता है। जो एक्स्ट्रा आटा था इसे मैंने निकाल लिया, इसको दूसरा बेलेंगे उसमें यूज़ कर लेंगे। देखिए इसको इसके ऊपर प्लेट पर रख देंगे तो हमारी पूरी तैयार हो गया। इसी तरह नेक्स्ट बेल लेंगे। तो देखिए इसी तरह मैंने दूसरा भी बेल लिया है, उसकी भी पूरी तैयार हो गए है और इसके ऊपर रख देना है। तो देखिए दोस्तों सारे पूरी को मैंने बेल लिया है, इसका थिकनेस देखिए इसी तरह का रहना चाहिए और देखने में कितना प्यारा लग रहा है, छोटा-छोटा प्यारा सा। अब वहाँ पे क्या करेंगे, मैंने गैस पे एक तावा रख दिया है, मीडियम आंच पे इसको हल्का गर्म कर लिया, ये गर्म हो गया। इसके ऊपर सारी पूरी डाल देंगे जितना एक दफ़ा आ जाए। अब मीडियम आंच रखना और जैसे रोटी सेकते हैं ना उस तरह ये सेकाएगा। देखिए हल्का सा बबल टाइप का ऊपर उठ गया है, हल्का सा एक तरफ सेका गया है, तो इसको उलट कर पुलट कर देना और धीमे ही आंच पे ये अच्छे से होता है। हल्का सा दबा देना तो ये फूल भी जाता है और ये बहुत ही अच्छा बन के तैयार होता है। अगर आप चावल के आटा की रोटी बनाकर खाते हैं तो दोस्तों यह उससे भी ज़्यादा आसान है। एक बार आप इस तरह से बना के खा लेंगे तो आपके घर में जब भी चावल बचेगा तो आप इस तरह से रेसिपी बनाकर खाना पसंद करेंगे। इसे आप किसी भी चटनी या फिर सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं, खाने में बहुत ही tasty लगता है क्योंकि इसमें जो हरी मिर्च, अदरक, लहसुन जो पड़ा है इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और तो आप इस नाश्ते को कब ट्राई कर रहे हैं कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। देखिए इसी तरह नेक्स्ट पूरी भी मैंने डाल दिया है दोस्तों, उलट पुलट कर देना है और हल्का सा दाब देना। देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है, एकदम फूली फूली लग रही है, पूरा अच्छे से फूल गई है, पूरी सॉफ्ट बनती है, फूली फूली रहती है और खाने में तो मत पूछिए बहुत ही tasty लगती है। देखिए इसी तरह सारी रोटी बन के तैयार हो गई हमारे चावल के आटे की। तो दोस्तों एक पीस मैं उठा के दिखा रही हूँ, आप देख लिए कितनी सॉफ्ट हुई है। इसको मुट्ठी में मैं बांध कर रही हूँ, खोल रही हूँ, देखिए एकदम बिल्कुल खुल जा रही है, कहीं पर से ब्रेक नहीं हो रही, बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होती है। ऐसे सेकने में आप घी या बटर या ऑयल भी लगा सकते हो। मैंने सादा सेका है दोस्तों। और इसमें अदरक और हरी मिर्च और लहसुन जो दिया इसका टेस्ट इसमें बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, बहुत ज़्यादा tasty होता है। इसे मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, आप देख सकते हो बिल्कुल कच्चा नहीं है कहीं पर। जिस तरह से मैंने आटा की रोटी हम लोग बनाते हैं ना चपाती और सेकते हैं, बिल्कुल उसी तरह सेकी हुई है, कहीं पर से कच्ची नहीं लग रही है। तो दोस्तों ऐसे ही अच्छी अच्छी रेसिपी के लिए मेरे चैनल यानी Rana's Cooking Corner को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Okay bye, take care. Video को फुल वॉच करने के लिए thank you so much.